नमस्ते बच्चों, मैं Bhavna Malhotra RSV higher secondary school से आज हम विषय हिंदी कक्षा चार पाठ बारह के बारे में चर्चा करेंगे। हमारे पाठ का नाम है सादी का सपना। यह एक भावपूर्णमय कहानी है। इसमें फारसी कवि शेख सादी के बचपन की घटना पर आधारित इस कहानी में इस बात को बताने का प्रयास किया गया है कि बच्चों को कोई भी बात पर जिद नहीं करनी चाहिए। अगर हमें कोई बच्चों की बात अच्छी नहीं लगती तो भी बच्चों को सारी बात प्रेम प्यार से समझानी चाहिए। आजकल की जो युवा पीढ़ी है, वो डांट से या गुस्से से नहीं समझती। उनके लिए प्रेम और प्यार की ही भाषा का उपयोग या इस्तेमाल किया जाना चाहिए। इस कहानी के माध्यम से यही बताया गया। उन्हें यह भी समझाएँ कि अपने साथ साथ दूसरों की परेशानी और तकलीफ़ का भी ध्यान रखना चाहिए। अगर हमें अपनी परेशानी है तो अपने साथ साथ दूसरों की परेशानी, उनको भी अपनी परेशानी समझकर उसकी समस्या का समाधान निकालना चाहिए। सादी सादी नाम का एक लड़का था जो ईरान, सुंदर नगर ईरान के शीराज में रहता था। उसका नाम सादी था। जब वह बहुत छोटा था तो उसके पिता की मृत्यु हो जाती है। उसकी माँ ने जब उसके पिता की मृत्यु हो जाती है तो उसकी माँ बहुत कड़ी मेहनत से लालन पालन करके उसका पालन करती। सादी ने सपने में कुछ लोगों को लाचार और बेबस देखा। सादी में एक अलग तरह की भावना, ललक, इच्छा उत्पन्न हो गई थी। उसने माँ को सपने वाली घटना सुनाई और अपनी जिद करने की गलती के लिए माफ़ी मांगी। यही नन्हा बालक बड़ा होकर शेख सादी के नाम से फारसी का प्रसिद्ध कवि हुआ। तो आगे हम इस पाठ को पढ़कर देखते हैं। ये मैंने आपको शॉर्ट में पाठ की समरी बताई है। अब हम इस पाठ को देखते हैं कि शेख सादी कैसे शेख सादी बन पाते हैं। तो चलो आगे हम पढ़ते हैं। मैंने पहले ही बताया था, ईरान के एक सुंदर नगर शिराज में एक लड़का रहता था, उसका नाम शादी था। जब वह छोटा था तब उसके पिता का देहांत हो गया था, यानी मृत्यु हो गई थी। उसकी माँ ने कड़ी मेहनत करके उसका पालन पोषण किया, ये बात आपको मैंने पहले ही बता दी थी। आज ईद का चाँद दिखाई देने वाला था। सादी अपनी आँखें आसमान में गड़ाए बैठा था, यानी गड़ाए हुए था। सादी कहाँ, सादी की आँखें कहाँ थी? टकटकी लगाकर देखना, गड़ाना मतलब टकटकी लगाकर देखना। वह चाँद देखने की कोशिश कर रहा था। अचानक उसे चाँद नज़र आ गया। वह दौड़ता हुआ अपनी माँ के पास आकर बोला, अम्मी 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 अम्मी, कल ईद होगी ना? देखिए चाँद दिख गया। माँ ने मुस्कुराते हुए कहा, हाँ कल ईद होगी। सादी बोला, अम्मी मेरे नए जूते अभी तक नहीं आए, आपने कहा था कि ईद से पहले दिला देंगी। यहाँ पे जो अम्मी अम्मी वर्ड आया है, मुस्लिम समाज के लोग मम्मी को, जैसे हिंदू समाज में मम्मी बोलते हैं, माता बोलते हैं, मुस्लिम समाज के लोग मम्मी को अम्मी बोलते हैं। यहाँ पे अम्मी हमारी माँ के लिए आया है। यह सुनकर माँ उदास हो गई। माँ क्या हो गई? उदास हो गई। माँ उदास हो गई और सादी सादी के पिता की मृत्यु के बाद वे किसी न किसी तरह अपने लाडले अपने लाडले को बेटे की हर ज़रूरत को पूरा करने रही थी। इस ईद पर नए कपड़े तो जैसे तैसे मिल गए थे, लेकिन वे नए जूते कहाँ से लाए? माँ की आँखों से आँसू टपक रहे, क्योंकि पिता रहे नहीं, माँ बेबस थी, घर का गुजारा ही बड़ी मुश्किल से चलता था। तो माँ की आँखों में अपने बेटे के प्रति प्रेम था, तो वो उस प्रेम रूपी आँसू निकल रहे थे कि मैं अपनी बेटे के लिए जूते भी नहीं दिला पा रही हूँ। माँ अंदर से बहुत दुखी थी, व्यथित थी। उनको रे रोता देखकर सादी बोला, अम्मी आप तो रोने लगी, मुझे नहीं चाहिए ऐसे जूते। बेटा इतना समझदार था, हम अपनी माँ को रोते हुए देखता, बोलता है, माँ मुझे ऐसे जूते नहीं चाहिए। लेकिन रात को बिस्तर पर लेटकर वह सोचने लगा, हम गरीब क्यों हैं, कल ईदगाह पर मेरे दोस्त मेरा मजाक उड़ाएँगे। ऐसे सोचते सोचते उसकी आँख लग गई। आँख लग जाना एक मुहावरा है, मतलब नींद आ जाना या सो जाना। आँख लगना क्या है बेटा? एक मुहावरा है, यानी नींद लग जाना। नींद लग गई तो नींद में उसे क्या आया? सपना आया। एक सपना आया, नींद में उसे एक सपना आया। सपने में वह क्या देखता है? अचानक प्रकाश की किरण चमकी और हल्की सी आहट हुई, यानी आवाज़ हुई, हल्की सी आवाज़ आई। सादी घबरा गया और डर के मारे उसे पसीने छूटने लगा। उसने देखा सामने एक व्यक्ति खड़ा है। वह बोला, आओ मेरे साथ, क्योंकि नींद में जब कोई हमारे साथ ऐसे करता है तो हम डर जाते हैं, हक पका जाते हैं, क्योंकि उस समय हम गहरी निद्रा में सोए हुए होते हैं। तो उसको वो आदमी बोलता है कि आओ मेरे साथ। तो आगे हम इसके आगे का भाग नेक्स्ट नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। अब इतना जितना हमने पढ़ा इसके अंदर जो शब्दार्थ आए हैं उसके बारे में चर्चा करेंगे। देहांत, मृत्यु, जब किसी के सांस निकल जाते हैं तो मृत्यु हो जाती है, उसको बोलते हैं देहांत। गड़गड़ाए गड़गड़ाए का मतलब टक टकी लगाकर देखना। लाडला, दुलारा। प्रकाश, रोशनी, व्यक्ति, आदमी। व्यक्ति का मतलब आदमी। धन्यवाद बच्चों, इसका नेक्स्ट पार्ट हम नई वीडियो में पढ़ेंगे।